नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल पीएफपी में। आज हम ITC के बारे में बात करने वाले हैं। ITC के इन्वेस्टर्स के लिए एक उम्मीद की किरण दिखाई दे रही है। इस स्टॉक ने पिछले कुछ सालों से सिर्फ और सिर्फ अंडर परफॉर्मेंस दिखाया है, लेकिन फिलहाल की कंडीशन को देखकर, फिलहाल की सिचुएशन को देखकर ऐसा लगता है कि इसमें भारी तेजी आ सकती है। तो ऐसी सिचुएशन में ITC को बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना चाहिए। इसके जो टारगेट्स है बहुत ही ऊपर दिखाई दे रहे हैं, ऊपर जाने की क्षमता बहुत ही ज़्यादा है। उसके रीजंस क्या है, ऐसी क्षमता क्यों है, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे और अगर ये ऊपर जाता है तो कौन से लेवल तक जा सकता है उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग के रिकमेंडेशन पाना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। स्टॉक के बारे में बात करें तो ITC एक लार्ज कैप कंपनी है, दिग्गज company, two lakh sixty six thousand crore की मार्केट कैप, 229.95 यानी कि ऑलमोस्ट 230 पर क्लोजिंग दिखाई है। भारी तेजी 6% की तेजी हमें देखने को मिली। रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में बात करें तो वन मंथ में फ्लैट रिटर्न्स हैं, वन ईयर में भी फ्लैट रिटर्न्स हैं और लॉन्ग टर्म फाइव ईयर्स में भी हमें सिर्फ और सिर्फ फ्लैट रिटर्न्स ही देखने को मिल रहे हैं। तो अंडर परफॉर्मेंस यहाँ पर देखने को मिलता है। इन्वेस्टर्स यहाँ पर पैसे नहीं बना पाए हैं पिछले पाँच सालों में। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो पीई रेशियो 17.38 है, जबकि सेक्टर का पी रेशियो 48 के ऊपर है। प्राइस टू बुक रेशियो 4.05, जबकि सेक्टर का प्राइस टू बुक तो 10.57 है। डिविडेंड यील्ड काफी शानदार है, साढ़े चार परसेंट से ज्यादा का डिविडेंड देती है। सेक्टर का डिविडेंड 1.55% हमें दिखाई देता है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो फाइनेंशियल ट्रेंड ऊपर जा रहा है। 2017 में 44.54 थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू था, जो कि 2020 में बढ़कर 52.01 थाउजेंड करोड़ का हो चुका है। इतनी जायंट कंपनी होने के बावजूद पिछले 3-4 सालों में इसने अपने प्रॉफिटेबिलिटी को 50% तक जंप किया है। 10,000 करोड़ का प्रॉफिट था जो कि 2020 में बढ़कर 15,000 करोड़ से भी ज़्यादा का हो चुका है। तो इतना ज़्यादा अच्छा फाइनेंशियल ट्रेंड होने के बावजूद, इतनी अच्छी ग्रोथ होने के बावजूद स्टॉक में हमें गिरावट इसीलिए देखने को मिल रही थी क्योंकि पिछले कुछ सालों से इन्वेस्टर्स इन स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले 10 बार सोच रहे हैं और ITC का जो मेन रेवेन्यू है टोबैको एंड टोबैको प्रोडक्ट से आता हुआ नजर आता है, मेन प्रॉफिट्स भी वहीं से आता है। लेकिन ITC अपने बिजनेस को डाइवर्सिफाई कर रहा है। ITC वहां से प्रॉफिट निकालकर नए बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहा है जहां से फ्यूचर में प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ही इंक्रीज हो सकती है। सबसे बड़ा नाम है एफएमसीजी सेक्टर, जहां पर ITC जोरों शोरों से लगा हुआ है। वहां पर तो ऑलरेडी बहुत ही बड़ा एक्सपांशन हो चुका है। आशीर्वाद आधार आपने सुना होगा, सनफीस्ट आपने सुना होगा, यिपी आपने सुना होगा, इनके जो ब्रांड्स है वो भी काफ़ी पॉपुलर हो चुके हैं। और भी कई ब्रांड्स है जहां पर ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी हो चुकी है, वहां से भी अच्छा प्रॉफिट भी निकलता हुआ नजर आता है। और भी कई बिजनेस है जैसे कि एग्री बिजनेस है, पैकेजिंग का बिजनेस है, होटल्स का बिजनेस है, तो ये सारे सेक्टर्स में भी इन्वेस्टमेंट हमें ये करता हुआ नजर आता है और अपने आप को डाइवर्सिफाई करने की कोशिश कर रहा है। तो ये एक रीजन है जिसमें, जिसके कारण इसमें क्षमता आती है कि यह और भी ऊपर जा सकता है, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी अगर अपनी पूरी की पूरी सिगरेट से कम डिपेंडेंट होकर दूसरे सेक्टर पर बढ़ जाएगी, तो ये सिर्फ एक सिन स्टॉक नहीं रहेगा, उसके अलावा भी और भी सेक्टर में कामकाज करने वाली कंपनी हो जाएगी, जिससे इसे री रेटिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं और तेज़ी की उम्मीद बढ़ जाती है। और साथ ही साथ इसमें जो सबसे बड़ा रोल प्ले करेगा वो होगा इसका वैल्यूएशन। इसका वैल्यूएशन बहुत ही सस्ता है, इसका डिविडेंड यील्ड बहुत ही शानदार है। अगर आप इसे किसी भी एफ एम सी जी सेक्टर की कंपनी से कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसका पी ई रेशियो और प्राइस टू बुक रेशियो बहुत ही सस्ता दिखाई देता है और डिविडेंड यील्ड बहुत ही ज़्यादा दिखाई देता है, जो कि इन्वेस्टर्स को बहुत ही अट्रैक्ट करता है। आज के डिलीवरी रिपोर्ट के बारे में बात करें तो आज 29% की डिलीवरी ITC में देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी स्ट्रांग हमें दिखाई देती है। तो आप देख सकते हैं स्टॉक में फिलहाल अच्छा रनअप हमें देखने को मिला है। 160 के लेवल से स्टॉक ऊपर जाकर 230 का 230 तक आता हुआ नजर आता है और फिलहाल स्टॉक अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स बहुत ही स्ट्रांग दिखाई दे रहा है, 65 के ऊपर है। आरएसआई के बारे में बात करें तो आरएसआई 67.52 है, यहाँ पर भी बहुत ही स्ट्रेंथ हमें दिखाई देती है। क्रॉसओवर्स के बारे में बात करें तो एमएसीडी में जो फिलहाल क्रॉसओवर बना हुआ है बुलिश क्रॉसओवर बनता हुआ नजर आता है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के भी ऊपर क्लोजिंग देखने को मिली है। मीडियन है 212 का लेवल और लोअर बैंड है 198 का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल 208 का लेवल है। पिवट रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो पिवट रेजिस्टेंस पर ही क्लोजिंग देखने को मिली है। तीन पिवट रेजिस्टेंस होते हैं और तीन पिवट सपोर्ट, दूसरे पिवट रेजिस्टेंस पे आज हमें क्लोजिंग देखने को मिली है। इसके ऑल टाइम चार्ट को देखकर हमें यह पता चल जाएगा कि शानदार स्टॉक रहा है, मल्टी बैगर रिटर्न इस स्टॉक ने हमें बना कर दिए हैं, लेकिन पिछले पाँच सालों में इसमें कुछ ज़्यादा ही अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिला, वरना इस स्टॉक ने लॉन्ग टर्म में शानदार परफॉर्मेंस बना कर दिया है। तो आप देख सकते हैं स्टॉक हमें अप ट्रेंड में ही जाता हुआ नजर आता था, लेकिन 2017 में 360 के आसपास अपना ऑल टाइम हाई बनाने के बाद हमें गिरावट देखने को मिली और कंसोलिडेशन देखने को मिला। और जब भी स्टॉक 300 के ऊपर जाता तो बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता था कंपनी के लिए और यहाँ पर हमें वापस कंसोलिडेशन चलता हुआ नजर आता, लेकिन उसके बाद तो हमें गिरावट देखने को मिली। मार्च का क्रैश आया, अपने 200 मंथ्स के ईएमए के आसपास सपोर्ट लेने के बाद वापस हमें रिकवरी दिखाई दे रही है। निफ्टी में कई ज़्यादा रिकवरी आ चुकी है, लेकिन इतनी ज़्यादा रिकवरी ITC में देखने को नहीं मिल रही है। अब कुछ इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेजेस हैं जिसे ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। 50 मंथ्स का मूविंग एवरेज उसी के आसपास आज हमें क्लोजिंग देखने को मिली है। 230 का 50 मंथ्स का मूविंग एवरेज है। अगर वीकली चार्ट्स के बारे में बात करें जहां पर एक कैंडल वन वीक को रिप्रेजेंट करेगा, तो यहां पर आप देख पाएंगे 200 वीक्स का जो मूविंग एवरेज है वो कैलकुलेट होकर आता है 230 के आसपास, जो कि करंट मार्केट प्राइस है। इसने पहले एक रेजिस्टेंस को ऑलरेडी तोड़ दिया है, इसका 100 वीक्स का मूविंग एवरेज जो कि कई हफ्तों से इसके लिए एज ए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमें देखने को मिला था, लेकिन आज ही हमें टूटता हुआ नजर आया है। 230 के आसपास इसका 200 वीक्स का मूविंग एवरेज बनकर आता है। तो हमने ये देखा कि इसके मंथली चार्ट्स पर भी हमें 50 मंथ्स का मूविंग एवरेज दिखाई दे रहा था और साथ ही साथ वीकली चार्ट्स पर हमें 200 वीक्स का मूविंग एवरेज भी 230 के आसपास दिखाई दे रहा है। तो 230 का जो रेजिस्टेंस है एज ए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमें दिखाई दे सकता है। वीकली चार्ट्स के हिसाब से हमें ये पता चलता है। अगर उसके ऊपर क्लोजिंग देखने को मिल जाती है तो हमें भारी तेजी हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। अगर डेली चार्ट्स के बारे में बात करें तो ऑलरेडी यहाँ पर रिसेंटली दो बार हमें BREAKOUT देखने को मिल चुका है। इसके लिए जो एक बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस बना हुआ था वो था 210 का लेवल, इसके ऊपर स्टॉक नहीं जा पा रहा था, लेकिन उसके बाद हमें BREAKOUT देखने को मिला, स्टॉक ऊपर गया, फिर से गिरावट जरूर आई, लेकिन इसी लेवल के आसपास सपोर्ट लेने के बाद, कंसोलिडेशन दिखाने के बाद आज वापस हमें यहाँ पर BREAKOUT देखने को मिला है। दूसरा जो इसका रेजिस्टेंस था वो था 220 का लेवल और आज ही यहाँ पर हमें BREAKOUT देखने को मिला है। अच्छी खासी हमें तेजी यहाँ पर लौटती हुई भी नजर आ रही है। बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू रहने की संभावना यहाँ पर बढ़ जाती है। रीजंस के बारे में तो हमने बात कर ली है कि क्यों ITC में क्षमता है कि ये ऊपर जा सकता है। अब कितना ऊपर जा सकता है उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। तो फिलहाल इसमें अच्छा BREAKOUT देखने को मिल रहा है, अच्छी हमें सिचुएशन, बुलिश मूवमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो जो सबसे पहला टारगेट हो सकता है वो है 250 का लेवल। 250 का लेवल इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि वही level as a strong resistance हमें पहले दिखाई दिया था। उसके पहले ये 250 का लेवल ही एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी दिखाई दिया था, इसीलिए 250 का लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर 250 का लेवल टूट जाता है तो 250 के बाद हमें 270 का लेवल और 270 के बाद हमें 300 तक के लेवल्स भी दिखाई दे सकते हैं अगर ये बुलिश मूवमेंट कंटिन्यू रहता हुआ नजर आता है। फिलहाल 230 के हिसाब से आपको 250 का लेवल भले ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन कई समय से हम ITC में बाइंग करते आ रहे हैं। ITC में कई समय से हमने इसमें एक्यूमुलेशन किया है। सबसे पहले 180 के आसपास किया था, उसके बाद वापस हमने इस जोन में 190 के आसपास एक्यूमुलेशन किया और ITC में फिर अच्छी खासी गिरावट हो गई थी, जहां पर डर का माहौल बहुत ही बढ़ता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन वहां पर भी हमने स्टॉक में एक्यूमुलेशन किया, दबाकर खरीदारी की, 160, 165, 170 के रेंज में दबा करके खरीदारी की और वापस हमें यहाँ पर तेजी देखने को मिली, BREAKOUT भी देखने को मिला। लेकिन फिर से जैसे कि आपको पता होगा ITC के रिलेटेड एक न्यूज़ आई थी कि जो लीगल एज है सिगरेट की वो बढ़ा दी गई थी, तो सेंटीमेंट वापस वीक हो गया ITC के लिए और वापस गिरावट देखने को मिली। 200 के लेवल्स वापस हमें दिखाई दिए थे, तो यहाँ पर हमने वापस खरीदारी की और फिलहाल स्टॉक हमें ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। तो उन इन्वेस्टर्स को जिन्होंने हमारे लेवल्स पर खरीदारी की है, मेरा मानना है स्टॉक में फिलहाल होल्ड करना चाहिए, प्रॉफिट बुकिंग की जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बहुत समय से ITC अंडर परफॉर्म कर रहा है और जब हमारा घोड़ा दौड़ रहा होता है तो उसे बेचने की जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। जब तक कोई वीकनेस हमें दिखाई नहीं दे रही है तब तक जल्दबाजी टॉप पर निकलने की हमारी जो इच्छा होती है ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, स्टॉक को होल्ड करना चाहिए, क्योंकि कंपनी ओवरऑल बहुत ही अच्छी है, इसका जो वैल्यूएशन है बहुत ही अट्रैक्टिव है, फाइनेंशियल ट्रेंड लगातार ऊपर जा रहा है, डिविडेंड यील्ड बहुत ही अच्छा हमें दिखाई देता है और साथ ही साथ इसमें हमें बुलिश मूवमेंट बहुत ही समय के बाद आता हुआ नजर आ रहा है। टेक फंडामेंटली तो कंपनी बहुत ही स्ट्रांग है, लेकिन टेक्निकली भी फिलहाल बहुत ही स्ट्रांग हमें दिखाई दे रही है और बजट में भी कोई सिगरेट का टैक्स बढ़ाया नहीं गया था, तो ये भी एक पॉजिटिव न्यूज़ बनकर आती है ITC के लिए और यही मेन रीज़न रहा है कि क्यों फिलहाल स्टॉक में हमें तेज़ी देखने को मिली है। तो ये तो हो गया कि इन्वेस्टर्स को होल्ड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आपने अभी तक फ्रेश एंट्री नहीं की है तो मेरा मानना है अभी भी ज़्यादा देरी नहीं हुई है। आज ही हमें BREAKOUT देखने को मिला है, तो BREAKOUT की स्ट्रेटेजी के हिसाब से अगर आप खरीदना चाहते हैं तो अभी भी खरीदने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि अगर स्टॉक में गिरावट आती है तो 215 से करके टू वन, टू ट्वेंटी का जो लेवल है ये एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई देगा। अगर ये लेवल भी टूट जाता है तो 200 का लेवल एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई देगा, क्योंकि 100 डेज का 200 डेज का मूविंग एवरेज उसी के आसपास है और स्टॉक ने 3-4 बार इसी लेवल के आसपास सपोर्ट भी बनाया था। तो अगर आप करंट मार्केट प्राइस पे भी खरीदना चाहते हैं BREAKOUT के हिसाब से ये कोई बुरी स्ट्रेटेजी नहीं है, यहाँ पर आप खरीद सकते हैं, क्योंकि स्टॉक अभी भी बिल्कुल भी ओवर वैल्यूड नहीं है, फेयरली वैल्यूड या अंडर वैल्यूड हमें यहाँ पर दिखाई देता है और इसका डिविडेंड यील्ड भी काफी अच्छा दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आप अभी भी इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं और अपने Portfolio में स्टॉक को ऐड कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.